हेलो बच्चों, जो अभी क्लास 10th का एग्ज़ाम दे चुके हैं और इस इंतज़ार में हैं कि रिज़ल्ट कब आएगा, तो उन बच्चों के लिए बहुत बड़ी खबर है और उन्हें ये जानना भी चाहिए सारे बच्चों को कि क्लास 10th का एग्ज़ाम देने के बाद कौन-कौन से स्ट्रीम उसके पास है, कौन-कौन से ऑप्शंस है जो 10th के बाद वो कर सकते हैं और कौन-कौन सा चॉइस है, कौन सा सब्जेक्ट उन्हें रखना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट बेस्ट होगा, किस सब्जेक्ट को रखने में कंपलसरी पेपर कौन-कौन सा होगा जो उनको पढ़ना ही होगा और क्या-क्या करियर ऑप्शन हो सकते हैं हर सब्जेक्ट का, वो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि 10th के बाद आपका करियर ऑप्शन क्या होगा तो इस वीडियो को अंत तक देखें और अगर आप नए हैं मेरे वीडियो पे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को ऑन कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और अपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि सब लोगों को जानकारी हो सके और उन्हें करियर डिसीजन लेने में, करियर डिसाइड करने में हेल्प हो, मदद हो। इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि बच्चों में कन्फ्यूज़न किसी तरह का ना रहे, उन्हें सारे ऑप्शंस के बारे में जानकारी रहे, वो सारे ऑप्शंस को जानेंगे, अपना इवेल्युएशन करेंगे, अपना मूल्यांकन करेंगे कि उस सारे ऑप्शंस में से वो स्टूडेंट कहाँ फिट बैठता है और उसके अनुसार वो अपना सब्जेक्ट चॉइसिंग करेंगे। कभी गलती से सब्जेक्ट का चॉइस किसी के कहने से, बड़े भैया के कहने से, टीचर के कहने से नहीं करें। आप देखें कि आपकी योग्यता क्या है और क्या ऑप्शंस बन सकते हैं इस फील्ड में आपको आगे जाने के लिए। अब एक बच्चा बहुत ही पढ़ने में वीक रहता है और उसे आसपास वाले लोग बोल देते हैं तुम साइंस ले लो, बच्चा साइंस लेके फंस जाता है, उसको समझ नहीं आता कि कैसे बनना चाहिए। तो जो स्टूडेंट साइंस लेने के लायक है वो साइंस ले, जो कॉमर्स लेने के लायक है कॉमर्स ले, और जो बच्चा कॉमर्स में भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कि रियल में कॉमर्स के लायक नहीं है तो उन्हें आर्ट्स ले लेना चाहिए। तो ये डिसीजन आपके ऊपर है कि आप क्या लेना चाहते हो। सबके करियर डिसीजन, करियर्स के जो ऑप्शंस है मैं आपको भी बताता हूँ। तो ये देखिए हम लोगों के पास है कि सबसे पहले जब 10th का एग्ज़ाम लिखे हैं, रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, कंफ्यूज्ड हैं, तो ये वीडियो देख के पूरा नॉलेज अपना बढ़ाइए कि क्या क्या है। तो तीन ऑप्शन आपके पास है। अगर आप, पहला चीज़ है कि अगर आप प्रोफेशनल बन जाना चाहते हैं तो आपके पास है कि आप आईटीआई कर सकते हैं, पॉलिटेक्निक कर सकते हैं। तो अभी हम लोग उसकी बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम लोग एकेडमी की बात कर रहे हैं कि 10th के बाद एकेडमी के क्या क्या ऑप्शन है। तो 10th के बाद एकेडमी के पहला ऑप्शन होता है साइंस, आप या तो साइंस ले, दूसरा ऑप्शन कॉमर्स और तीसरा ऑप्शन होता है आर्ट्स। ये तीन ही ऑप्शन आपके पास है जब आप एकेडमिक कर सकते हैं 10th के बाद। तो साइंस के लिए जो मेन पेपर होता है वो होता है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, ये कंपलसरी पेपर होता है। इसके बाद ऑप्शनल पेपर होते हैं जो आपको रखना है वो अपना रखिए, चुनिए। तो physics and chemistry compulsory paper होता है। तो जो बच्चे, फिर मैं बता दूं, जिन बच्चों का इंग्लिश स्ट्रांग है, जिन बच्चों का इंग्लिश स्ट्रॉन्ग है, इंग्लिश अच्छा है और बहुत अच्छे से इंग्लिश बोल पाते हैं और उनका साइंस में अच्छा खासा कमांड है, वही बच्चे साइंस लीजिए। क्योंकि वैसे बच्चे जो बिल्कुल इंग्लिश, ना तो उनका इंग्लिश ठीक है और ना ही उनका कमांड किसी पेपर में है, वो बच्चे अगर साइंस स्ट्रीम में जाते हैं तो आगे उनके लिए ऑप्शंस नहीं है, क्योंकि उनका दो साल बर्बाद हो जाएगा। तो ऐसे बच्चे जो साइंस के लायक हैं, उनको लगता है कि हमारा करियर इसमें अच्छा बन सकता है, हमारा करियर इसमें आगे जा सकता है और हम आगे इसमें फ्यूचर अपना बनाएंगे, उन्हें सब्जेक्ट चॉइस करना चाहिए साइंस। जो बच्चों, जिन बच्चों का मैथमेटिक्स अच्छा है, मैथमेटिक्स अच्छा है, इंग्लिश अच्छा हो या ना हो, क्योंकि कॉमर्स हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम से पढ़ा जा सकता है, साइंस केवल इंग्लिश से पढ़ा जा सकता है, कॉमर्स हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम से पढ़ा जा सकता है। तो हिंदी या अच्छा हो, इंग्लिश अच्छा हो, ज़रूरी नहीं, इंग्लिश हिंदी जो भी ठीक होगा कोई दिक्कत नहीं। अगर कैलकुलेशंस आपके ठीक हैं, मैथमेटिक्स ठीक है, तो आपके पास चॉइस है कॉमर्स का। और जो बच्चे कहीं नहीं है और लगता है कि हमको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में या आगे जाने वाले समय में फ्यूचर में हमको कुछ करना है, तो वो बच्चे आर्ट्स ले लें। ये तीन ऑप्शन आपके पास है। आर्ट्स कॉमर्स में जो हमारे पास कंपलसरी पेपर होता है वो होता है अकाउंटेंसी, वो होता है बीएसटी, ये दो पेपर होता है जहाँ पे ऑप्शंस बनते हैं। अब यहाँ पे क्या क्या ऑप्शंस हैं, तो साइंस करने के बाद मेनली दो ऑप्शन हम लोग बात करते हैं, एक बात करते हैं मेडिकल की और एक बात करते हैं इंजीनियरिंग की। मेडिकल और इंजीनियरिंग ये दो ऑप्शंस आ जाते हैं साइंस में। बेसिक ऑप्शंस वैसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर कॉमर्स करते हैं तो या तो सीए का ऑप्शन बनता है, या तो सीएमए का ऑप्शन बनता है, या तो सीएस का ऑप्शन बनता है। आर्ट्स करने के बाद आप फिर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में ही जा सकते हैं, और नहीं तो अगर आप चाहते हैं तो अपने ही फील्ड में एक्सपीरियंस ले सकते हैं, स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं, जिसका आप ऑनर्स रखेंगे, जिसका जिससे आप ग्रेजुएशन करेंगे। अब चूंकि ये तीनों सब्जेक्ट हो गया, साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स, तीनों में आपको डिसाइड करना है, क्योंकि मैं किसी के लाइफ के लिए तो डिसीजन ले नहीं सकता, तो आपको डिसाइड करना है खुद से कि मैं किसके लायक हूँ। अगर आपको लगता है कि मेरे से साइंस हो जाएगा, मैं साइंस को आराम से पढ़ लूँगा, कर लूँगा, इंग्लिश मेरा ठीक है, इंग्लिश में हम बातों को समझ पाते हैं, लिख पाते हैं, तो आप साइंस चुनो। और अगर लगता है कि बहुत बहुत सारे लोग आर्ट्स इसलिए नहीं लेते ना क्योंकि मार्केट में या समाज में हमारी बेइज्जती हो जाएगी, तो लगता है कि बेइज्जती से बचना है, तो आपके पास एक ऑप्शन है कॉमर्स, तो आप कॉमर्स भी चुन सकते हो। ऐसा मत सोचिएगा कि Commerce World Hazaribagh में कॉमर्स की पढ़ाई होती है तो मैं कॉमर्स को प्रमोट कर रहा हूँ, ऐसा कहीं नहीं है। आपको देखना है कि आप किसके लायक हो। अगर आप कॉमर्स के लायक नहीं हो तो कॉमर्स भी मत लो, क्योंकि आगे सिर्फ ट्वेल्थ पास हो जाने से आपको आपका मतलब नहीं है। आप ट्वेल्थ पास हो जाएंगे उससे कोई मतलब नहीं है, मतलब है कि आप आगे करियर में क्या कर सकते हैं। अगर करियर अपॉर्चुनिटी साइंस में है, आपको दिख रहा है कि हमारा करियर अपॉर्चुनिटी है साइंस में, आप साइंस से ले लो। किसी के कहने पर मत लो, खुद से एनालिसिस करके लो।
अगर आपको करियर अपॉर्चुनिटी दिखता है कॉमर्स में, आप कॉमर्स ले सकते हो। अगर करियर अपॉर्चुनिटी दिखता है आर्ट्स में तो आप आर्ट्स भी ले सकते हो। तो वैसे सारे बच्चों के लिए जो अभी 10th का एग्ज़ाम दिए हैं और जो डिसीजन लेने में कंफ्यूज हो रहे हैं, उन्हें ये तीनों स्ट्रीम में से किसी एक स्ट्रीम को चुनना पड़ेगा। लेकिन अगर आज के हिसाब से देखा जाए तो आप देखिएगा आज एट प्रेजेंट टाइम में सबसे ज़्यादा जो डिमांडेड, जिसमें बीस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज वैकेंसीज आए हैं, सबसे ज़्यादा जो डिमांडेड आज के समय में सब्जेक्ट है वो है कॉमर्स। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप छोटे शहर की बात करें तो छोटे शहर में शायद इसका क्रेज़ अभी नहीं दिखेगा, गांव में बिल्कुल भी नहीं, गांव में लोग जानते भी नहीं, छोटे शहर में नहीं दिखेगा। लेकिन अगर कोई आपके घर का या आपके आसपास का कोई व्यक्ति बाहर रहता है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता कहीं भी रहता है और ऑफिस में का, काम करने वाले के संपर्क में भी है, अगर ऑफिस में काम करता है तब तो अच्छी बात है, अगर उसके संपर्क में भी है तो उससे पूछिएगा कि सबसे ज़्यादा डिमांडेड जो है पेपर वो कौन सा है, वहाँ सबसे ज़्यादा दिल्ली में सबसे ज़्यादा क्या चलता है, साइंस चलता है या कॉमर्स चलता है। अगर मुंबई में सबसे ज़्यादा कौन सा लोग लेता है, साइंस लेता है या कॉमर्स लेता है, तो आपको एक ही जवाब मिलेगा, वो कॉमर्स है। क्योंकि बड़े शहरों में जहाँ बिजनेस बहुत तेज़ी से फैल रहा है, कॉमर्स का क्रेज़ है। छोटे शहरों में कॉमर्स का क्रेज़ नहीं है, जिसके कारण बहुत सारे बच्चे कॉमर्स को नहीं समझ पाते। तो एक बार बाहर वाले लोगों से भी पूछिएगा, क्योंकि नौकरी तो आपको झारखंड में मिलेगी नहीं, झारखंड से बाहर जाना होगा पढ़ने के बाद। तो जब आप मुंबई जाएंगे, जब आप दिल्ली जाएंगे या जब चेन्नई जाएंगे, तो बड़े शहरों में आपको जो मांगा जाएगा वो मांगा जाएगा कि आपके पास कॉमर्शियल नॉलेज है या नहीं है, कॉमर्स का नॉलेज है या नहीं है। ये अगर आपके पास नहीं रहेगा तो आने वाले समय में फिर आप धोखा खाएंगे। इसलिए अकाउंटिंग का काम तो हर जगह है, कॉमर्स का इस्तेमाल तो हर जगह होता है। जितने काम आज देखिए, आज डिजिटल जितना भी प्लेटफॉर्म देख रहे हैं, सब जगह कॉमर्स का काम है। चाहे फेसबुक बताइए, फेसबुक देख रहे हैं, ट्विटर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम देख रहे हैं, यूट्यूब देख रहे हैं, अमेजन देख रहे हैं, फ्लिपकार्ट देख रहे हैं, सब क्या है, सब में मार्केटिंग का काम है। और ये सब कॉमर्स का बंदा कर सकता है। कॉमर्स के बंदे को मालूम है कि मार्केटिंग कैसे करते हैं, कॉमर्स के बंदे को मालूम है फाइनेंशियल मैनेजमेंट कैसे करते हैं, कॉमर्स के बंदे को मालूम है कि प्रोडक्शन मैनेजमेंट कैसे करते हैं, कॉमर्स के बंदे को मालूम है कि पर्सनल मैनेजमेंट कैसे करते हैं। यानी हर एक छोटे-छोटे मैनेजमेंट को यहाँ सिखाया जाता है। और ये जो मैनेजरियल क्वालिटी डेवलप किया जाता है कॉमर्स के अंदर, ये आपको आगे आने वाले समय में जॉब करने में बहुत हेल्प करेगा। इसलिए मेरा मानना है कि अगर आप साइंस के लायक हैं आप साइंस चुनिए, कॉमर्स के लायक है कॉमर्स चुनिए, आर्ट्स के लायक है आर्ट्स चुनिए। लेकिन अगर जॉब अपॉर्चुनिटी की बात करें तो छोटे शहरों में मत देखिए, छोटे शहरों के लोगों से पूछना छोड़ के आप कभी-कभी बड़े शहर में रहने वाले लोगों से जो आपके संपर्क में रहते हैं उनसे पूछिए वहाँ पे किसका क्रेज़ है, तो वहाँ पे तय मानिएगा आपको एक ही जवाब मिलेगा, वो है कॉमर्स, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्रेज़ है कॉमर्स का। इसलिए मेरा मानना है कि अगर आप साइंस लेने के लायक हैं साइंस ले लीजिए, और नहीं तो आपके पास कॉमर्स का एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है जो आज के समय में करियर अपॉर्चुनिटी डेवलप करता है। तो आपके पास एक चॉइस कॉमर्स का भी रहेगा, आप कॉमर्स भी चॉइस कर सकते हैं जहाँ पे आपको करियर अपॉर्चुनिटी बहुत तेज़ी से मिलेगा। क्योंकि बड़े शहरों के किसी भी लोग, बड़े शहर में कहीं भी देख लीजिए, दिल्ली मुंबई में देख लीजिए, सबसे पहले सीट फुल होता है कॉमर्स का, तब होता है साइंस का। क्योंकि कॉमर्स का क्रेज बड़े शहर के लोगों को पता है, हम लोगों को नहीं पता। हम लोग गाँव में रहते हैं, हम लोगों को नहीं पता, क्योंकि गाँव में ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं। कॉमर्स का इस्तेमाल कहाँ होता है? इंडस्ट्री में। गाँव में इंडस्ट्री थोड़ी है।
तो अगर आपको गांव में ही रहना है ज़िंदगी भर तब तो मत ही करो, लेकिन लगता है कि हमको बाहर कहीं जाना होगा काम करने के लिए, तो इसको, इसके लिए आपको ये चीज़ करके रखना होगा ताकि ये अपॉर्चुनिटी आपको मिल सके। कोई दिक्कत है? तो ये हम लोग देख चुके हैं कि कौन सा स्ट्रीम बेस्ट रहेगा। तो याद रखिएगा तीनों स्ट्रीम में से आप अपनी योग्यता को, क्षम-, क्षमता को पहचानिए, अपनी एबिलिटी को पहचानिए, क्योंकि आप क्या हैं ये तो मैं जान नहीं सकता और इसके कारण मैं आपको डिसाइड करके बता नहीं सकता। लेकिन मैंने आपको कह दिया कि अगर आपके अंदर एबिलिटी है, साइंस को आप समझ सकते हैं, इंग्लिश में अच्छे से समझ सकते हैं, तो आप साइंस चूज कर लो। अगर लगता है आर्ट्स लेने से बेइज्जती हो जाएगी तो आपके पास कॉमर्स का ऑप्शन है, कॉमर्स ले लीजिए और पढ़िए। लेकिन कॉमर्स लेने वालों के लिए मेरा एक सलाह रहेगा कि सिर्फ कॉमर्स डिग्री के लिए मत लीजिए, क्योंकि ये प्रोफेशनल कोर्स है, यहाँ पे सीखा जाता है। बताइए, बैंक का काम आप सीखेंगे और अगर नहीं ध्यान दे के पढ़ेंगे तो जब बैंक में काम करने जाएंगे तो करेंगे कैसे? तो काम तो सीखना होगा। इसलिए यहाँ पे काम सीखना होता है, नहीं सीखना ज़्यादा होता है, रटना कम होता है। तो यहाँ पे आइएगा, ये प्रैक्टिकल चीज़ है। जैसे बैंक का सारा काम कौन कर रहा है? कॉमर्स का बंदा कर रहा है। तो कॉमर्स का बंदा अगर बैंक का सारा काम कर रहा है और साइंस का भी अगर बंदा घुस जाता है, कोई कोई साइंस वाले, साइंस वाले लोग बैंक में घुसा है तो घुस के कर क्या रहा है? कॉमर्स का तो काम कर रहा है, कैश बुक बना रहा है, कॉमर्स का काम कर रहा है, खाता खोल रहा है, कॉमर्स का काम कर रहा है। तो सारे लोग कॉमर्स का काम करेंगे। इसलिए कॉमर्स एक अप्लाइड, आज के समय में एक अप्लाइड सब्जेक्ट। अप्लाइड सब्जेक्ट मतलब जो आप पढ़ेंगे उसी को लागू करेंगे, जो आप पढ़ेंगे उसी को लागू करेंगे। तो पढ़ना होगा बेहतर तरीके से। अगर आप बेहतर तरीके से नहीं पढ़ेंगे तो आप लागू नहीं कर सकते। इसलिए अच्छे से सीखना होगा, तभी इसको हम लोग बोल सकते हैं प्रोफेशनल कोर्स है। आने वाले समय में इसको सीखना होगा, इसको रटना नहीं होगा। रटने के लिए इधर पढ़ लीजिए, क्योंकि इसमें बदलते नहीं कुछ भी। साइंस में प्रिंसिपल्स बदलते नहीं, जो एक बार है सो है, इसमें रोज़ बदल जाता है। तो आपको इसमें समझना होगा बातों को, समझेंगे तो मार्केटिंग कर पाएंगे, नहीं समझेंगे तो क्या लगता है रट के मार्केटिंग कर पाएगा कि रट लेंगे सर ऐसे ऐसे मार्केटिंग? नहीं सर, वहाँ अप्लाइड देखना होगा, मार्केट में कैसा सिचुएशन है, बिहेवियर क्या है, कंज्यूमर बिहेवियर क्या है, मार्केट में सप्लायर का बिहेवियर क्या है, मार्केट का पोजीशन कैसा है, एनवायरनमेंट कैसा है, ये सब चीज़ को एनालिसिस करके तब हम किसी वस्तु का प्राइस डिसाइड करते हैं। यहाँ, यहाँ आपको सोचना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। और ये सब में रटा रटा एक जिस चीज़ है, आर्ट्स में भी हिस्ट्री रटना है, यहाँ भी रटना है, और यहाँ रटना नहीं, कभी भी कॉमर्स में रटा नहीं जाता है, समझा जाता है बिजनेस आइडियाज़ को, क्योंकि हर मार्केट कंडीशन में एक डिसीजन नहीं होता है, डिसीजंस अलग-अलग होते हैं। तो अगले क्लास में अगले एक, एक और वीडियो मैं बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सा सब्जेक्ट आपको रखने चाहिए थे अगर आप कॉमर्स लेना चाहते हैं तो। कॉमर्स में कौन-कौन सा सब्जेक्ट बेस्ट है और कौन-कौन से बुक्स हम लोगों को पढ़ना चाहिए। तो अगर आप चैनल में नए थे सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। अगला वीडियो जाएगा कि कॉमर्स लेने के फ़ायदे क्या हैं, कॉमर्स में कौन-कौन से बुक्स आपको पढ़ने पड़ते हैं और क्या है सिलेबस क्लास इलेवेंथ का, ये तीनों डिस्कस करेंगे हम लोग अगले क्लास में।